हेलो, इस वीडियो में मैं आपको RCDF Rajasthan cooperative dairy federation की तरफ से कुछ रिक्रूटमेंट निकल के आ रही है, जिसके नोटिफिकेशन के बारे में मैं बताऊंगी। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखें और जो भी इसके लिए एलिजिबल हो इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। आपकी जो जॉब लोकेशन रहने वाली है वो राजस्थान ही रहने वाली है। ये जो नोटिफिकेशन थी वो फरवरी महीने में ही आई थी, बट इसका डेट एक्सटेंड हुआ है। तो जो भी अभी तक इस फॉर्म को नहीं फिलअप किए कर किए हैं तो वो अब इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। ये जो आपकी जॉब है ये एक परमानेंट जॉब रहने वाली है। यहाँ पे जो एलिजिबिलिटी मांगा है B E, B tech, M tech मांगा है। यहाँ पे जो फॉर्म फिलअप कर सकते हैं तो वो एक्सपीरियंस वाले और फ्रेशर वाले दोनों इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं वैकेंसीज़ के डिटेल के बारे में। यहाँ पे देखिए बहुत सारे ब्रांच से रिलेटेड पोस्ट आ रही हैं, तो आप इस नोटिफिकेशन में देख सकते हैं। हम आपको यहाँ पे सिविल से जो रिलेटेड पोस्ट है उसके बारे में उसकी डिटेल बताऊंगी, तो अदर ब्रांच वाले भी देख सकते हैं इस नोटिफिकेशन में। यहाँ पे देखिए जो सिविल की पोस्ट निकल के आ रही है, यहाँ पे एक पोस्ट है असिस्टेंट मैनेजर की, आप इस नोटिफिकेशन में देख सकते हैं। यहाँ पे जो आपके नेम ऑफ इंस्टीट्यूट रहने वाले हैं वो D U S S Jaipur रहने वाला है। यहाँ पे आपकी जो सैलरी रहने वाली है पंद्रह हज़ार छः सौ लेके उनतालीस हज़ार एक सौ रहने वाली है। आपकी जो GATE पे रहने वाला है वो चौवन सौ रहने वाला है। यहाँ पे जो नंबर ऑफ वैकेंसी है वो एक है। अब नेक्स्ट बात कर लेते हैं वैकेंसी के बारे में। यहाँ पे देखिए जो पोस्ट है, नेक्स्ट पोस्ट जो है वो जूनियर इंजीनियर सिविल की पोस्ट है। यहाँ पे जो नेम ऑफ इंस्टीट्यूट रहने वाला है वो आपका RCDF रहने वाला है। यहाँ पे जो आपकी पर मंथ की सैलरी रहने वाली है वो तिरानवे सौ से लेके चौंतीस हज़ार आठ सौ पर मंथ की salary salary plus gate पे जो रहने वाला है वो छत्तीस सौ रहने वाला है। यहाँ पे जो नंबर ऑफ वैकेंसी है वो एक है। हम नेक्स्ट बात कर लेते हैं एग्ज़ाम फ़ी की। जैसा कि इस नोटिफिकेशन में दिया है, जो आपके एग्ज़ाम फ़ी रहने वाले जनरल और ओबीसी के लिए आपकी बारह सौ रहने वाली है, एस टी एस सी के लिए आपकी छः सौ रहने वाली है। यहाँ पे जो आपको रिजर्वेशन मिलेगा वो राजस्थान जो स्टेट के कैंडिडेट्स हैं उन्हीं को रिजर्वेशन मिलेगा, S T S C O B C का। अदर स्टेट वाले एज ए जनरल ही ट्रीट किए जाएंगे। यहाँ पे देखिए एक साइट दिया है, इस साइट पे जाके अपन, अपना ऑनलाइन फॉर्म फिलअप कर सकते हैं।
इस साइट पे जाइए, इस साइट पे जाके आप अपना फॉर्म ऑनलाइन फिलअप कर सकते हैं। नेक्स्ट बात कर लेते हैं इसके सिलेबस की। इसके सिलेबस क्या है, इसकी क्वालिफिकेशन क्या मांगा है। यहाँ पे तो जो आपका सिलेबस रहने वाला है वो अलग अलग पोस्ट के लिए अलग अलग सिलेबस, एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगा है। तो यहाँ पे देखिए जो सिविल की क्वालिफिकेशन मांगा है, यहाँ पे जो आपकी डिप्टी मैनेजर की जो पोस्ट है उसके लिए जो क्वालिफिकेशन मांगा है वो डिग्री इन सिविल मांगा है और प्लस फाइव ईयर का आपका एक्सपीरियंस रहना चाहिए। यहाँ पे जो आपका एग्ज़ाम होगा वो दो पार्ट में होगा, पार्ट वन और पार्ट टू में होगा। तो पार्ट वन में आपके टेक्निकल से रिलेटेड क्वेश्चन रहेंगे, पार्ट बी में जो आपके क्वेश्चन रहेंगे वो राजस्थान का सामान्य ज्ञान रहने वाला है। मतलब राजस्थान स्टेट से जितने भी हिस्ट्री हिस्ट्री वगैरह हैं वो आप पढ़ सकते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं इस नोटिफिकेशन में दिया है कि राजस्थान के इतिहास की महत्वपूर्ण ऐतिहासिक घटनाएँ, सामाजिक सांस्कृतिक मुद्दे, स्वतंत्रता आंदोलन, तो आप इस नोटिफिकेशन में देखें और इस टॉपिक मतलब बेसिकली आपको राजस्थान के बारे में नॉलेज होना चाहिए। हम नेक्स्ट बात कर लेते हैं। यहाँ पे जो सिविल की पोस्ट निकल के आ रही है वो यहाँ पे भी डिप्टी मैनेजर की पोस्ट है। यहाँ पे जो आपकी क्वालिफिकेशन मांगा है, यहाँ पे भी डिग्री इन सिविल इंजीनियर मांगा है। यहाँ पे जो आपके एक्सपीरियंस रहने वाले वो भी फाइव ईयर का एक्सपीरियंस रहने वाला है। यहाँ पे भी सिलेबस आप देख सकते हैं। जो सेकेंड सिलेबस मांगा है AM के लिए, असिस्टेंट मैनेजर के लिए, तो इसमें भी आपके डिग्री इन सिविल मांगा है। यहाँ पे जो आपके एक्सपीरियंस मांगा है वो दो साल का एक्सपीरियंस मांगा है। नेक्स्ट बात करते हैं, यहाँ पे जो वो असिस्टेंट मैनेजर सिविल के लिए जो पोस्ट है उसके लिए जो क्वालिफिकेशन मांगा है, यहाँ पे भी डिग्री इन सिविल मांगा है, प्लस टू ईयर का आपका एक्सपीरियंस मांगा है। और यहाँ पे देख सकते हैं आपका जो सिलेबस रहने वाला है वो पार्ट वन पार्ट टू में डिवाइड है।
सिविल के लिए जो नेक्स्ट पोस्ट है वो जूनियर इंजीनियर सिविल मांगा है। यहाँ पे जो आपकी जूनियर इंजीनियर सिविल के लिए जो यहाँ पे आपकी क्वालिफिकेशन मांगा है वो भी बी सिविल मांगा है, या फिर अगर आपने डिप्लोमा किया है सिविल से तो उसके साथ आपका दो साल का एक्सपीरियंस मांगा है, और बीटेक किया है तो आप फ्रेशर वाले इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। यहाँ पे अपने जो सिलेबस है वो देख सकते हैं। अपेयरिंग वाले इस फॉर्म के लिए एलिजिबल नहीं है। यहाँ पे फ्रेशर और जिनके पास एक्सपीरियंस है वो इस फॉर्म को फिलअप कर सकता है। यहाँ पे जो आपकी पोस्ट है तो वो एक कैंडिडेट्स अलग अलग पोस्ट के लिए एलिजिबल है तो वो भर सकता है, लेकिन जो आपकी फ़ी पेमेंट करना होगा वो अलग अलग पोस्ट के लिए अलग अलग फ़ी पेमेंट करनी होगी। हम नेक्स्ट बात कर लेते हैं आपके सिलेक्शन प्रोसेस की। आपके सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहने वाले हैं। जैसा कि आप इस नोटिफिकेशन में देख सकते हैं, आपके जो सिलेक्शन प्रोसेस रहने वाला आपका एक ऑनलाइन टेस्ट होगा। ऑनलाइन टेस्ट होने के बाद आपका इंटरव्यू होगा। तो एक बार आप भी इस नोटिफिकेशन को केयरफुली पढ़ के आप फॉर्म को फिलअप करें। नेक्स्ट बात कर लेते हैं एज लिमिट की। जो आपकी एज लिमिट है वहाँ यहाँ पे दिया है कि आपकी मिनिमम जो एज होनी चाहिए वो इक्कीस साल रहनी चाहिए और मैक्सिमम जो होनी चाहिए वो चालीस साल रहना चाहिए। तो इस नोटिफिकेशन में इतना था जो मैं आपको बता दी हूँ। तो आगे जो अभी न्यू नोटिफिकेशन आया है अभी उसके बारे में बताते हैं। आपकी जो डेट एक्सटेंड हुई है वो मैं बताती हूँ कि कब तक इस फॉर्म को आप फिलअप कर सकते हैं। तो जो अभी तक इस फॉर्म को फिलअप नहीं किए हैं वो इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। ये जो आपकी नोटिफिकेशन है RCDF की तरफ से, पहले जो आपकी फॉर्म फिलअप करना स्टार्ट हुआ था वो उनतीस जनवरी से आपका स्टार्ट हुआ था, बट आपका डेट एक्सटेंड हुआ है। यहाँ पे देखिए जो आपको फॉर्म फिलअप कर सकते हैं वो ग्यारह जून से स्टार्ट हुआ है और इसकी जो लास्ट डेट है वो पच्चीस जून को है। तो आप इसके पहले आप फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। अभी तक जो भी कैंडिडेट्स फॉर्म को फिलअप नहीं किए हैं। तो और भी सिविल इंजीनियरिंग से जो रिलेटेड स्टडी मटेरियल हैं, एग्ज़ाम अपडेट हैं, तो आ, उसके लिए आप टेलीग्राम चैनल पे फॉलो कर सकते हैं। जो टेलीग्राम चैनल का लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है, तो आप उस डिस्क्रिप्शन उस लिंक पे जाएं और टेलीग्राम ज्वाइन करें, जिससे आपको डेली डेली नए नए अपडेट्स मिलते रहेंगे, आपके स्टडी मटेरियल भी मिलते रहेंगे।